आपका आवास है आईडिया हो रहा है उपर से बहुत ही ग्रंजी है अंदर से इतने ही सोफ्ट और जूसी में आपको कट करके दिखाती हूं अदर से इतने सोफ्ट जबरदस्त बने हैं चौकलिटी है बच्चे से बहुत ही शोक से खाएंगे बिसमिल्लायर्वान रुवाहिम असलाम ओलीक्मिवर्स कैसे हैं आप अमियत करती हूं कि मैं आप सब को शामें फूट केश्र में वेल्कम कहती हूं है आज मैं अपली बपोथी टेस्ट्रेस पर लेकिया हूं बहुत ही जटपट से बने वाली आज हम बनाएंगे चौकलिट पैटी यह बच्चों के लिए स्पेशल है बच्चे के बेट क्रम्स लिए हैं ओर धूर अडे चोकले प्रेट बनाने के लिए सबसे पहले अंडों को बीट कर लेंगे है विसकी मतलर से अच्छताना से भी तो बिट करेंगे हैं अन्य को रग्राइब अच्छताथ कर लिया है सबसे वेले प्रेत में ब्रेट केक स्लाइस क достаточно ईसके उपर सेंटर में रखे आपने चॉकलेट को सबसे पर बेकल स्लिस लिए आड़ाल कटर लिए है आप कोई भी कटर यूज कर सकते हैं इसको अपटर कर लिए इते पैटि के मैंने कटिंग कर ली है इस वाली ब्रेडखं़ जाय नहीं करेंगे से हम क्रम्ज मिना लेंगे बागी की भी मैं ऐसे ही कटिंग कर लूँगी मैंने सारी पैड़िस की कटिंग कर ली है अब मैं इनकी कोटिंग करूँगी सबसे पहले अंदे की कोटिंग करेंगे गुल का अराम से, त्याद से अंदे की कोटिंग कर लेंगे बाद उसके breadcromb की coating करेंगे अच्छी तरह से अच्छी तरह से crumb लगाएंगे एक patti की मैंने coating कर ली है बागी की भी मैंसे ही कर लूँगी मैंने सारे patties के अच्छी तरह से coating कर ली है अब इनकों fry करेंगे पैने में पहले से ओल लेकि इसको हिट अप कर लिया है अब इसके अंदर में पैटी को रखूंगी ओल बुखोट ज़्यदा हिट अप नहीं होना चाहिए आपका मैंने सारे पैटी फ्राई होने के लिए रख दिये हैं इनको फॉरंस इनकी साइड चेंज नहीं करनी है थोड़े स्कूक होंगी उसके बाद साइड चेंज करेंगे पैटी को कूक होते विए एक मिनिट हो चुक है अब मैंने की साइड चेंज कर लूँगी बहुत ही अराम बहुत ही हत्यात के साथ इंके अपने साइड चेंज करनी है सारी पेटिस के मेरी साइड चेंज कर दी है इनको लाइट गॉल्ड रोव हमें तक कुप करेंगे अपने से सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल न भूलिएगा साथ नहीं बेल आइक्टोन के पट्रिंग के जुरूर प्रेस कीज़ेगे ताके मेरी हर नई आने मरी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे हुआ बहुत ही राम से अपने निकालने हल्का से प्रेस करके इंको औल को निकाल लेना है माशलब बहुत ही अच्छे बने हैं बहुत ही जबरदास लोग काई है आप मेरी इस रेसिपी को सेम टो सेम ऐसे ही फॉलो कीज़ेगा और मुझे कमेंड बॉक्स में बताएगे कैसे लगी है आपको मेरी रेसिपी और मेरी चैनले को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा अपको इस में प्रेक ने रेसिपी के साथ अपने दौ़ा में याद अखिएगा अपको आपको अपने जौमान में रखे